एपिसोड थर्ड की स्टार्टिंग होती है हनी और नाडिया के सेफ हाउस से, जहाँ पे नाडिया जो है उसको विवेक याद आ रहा होता है क्योंकि उसी के आंखों के सामने विवेक को गोली मार दी गई थी। और फिर वो अपनी मम्मी के पास जाके बोलती है कि अब विवेक अंकल कभी नहीं आएंगे ना मम्मी, तो हमें उनके लिए प्रे करना चाहिए। इसके बाद नाडिया विवेक के लिए प्रे करती है कि उसको स्वर्ग की प्राप्ति हो। और फिर दिखाया जाता है चाको और बनी को जो सेफ हाउस की तरफ बढ़ रहे होते हैं हनी को ढूंढने के लिए। उसी वक्त नकुल अपने गुंडों को लेके आ जाता है उस सेफ हाउस पे और जैसे ही नकुल हनी की कार के पास आता है, हनी को पता चल जाता है ट्रैकर की वजह से। इसके बाद हनी अपनी बेटी को एक बॉक्स में छुपा देती है। अब वो सारी गन्स, स्नाइपर, एसएमजी लेके उन गुंडों को मारने के लिए तैयार रहती है और जैसे ही सारे गुंडे आते हैं वो बारी बारी से सबको मार गिराती है और यहाँ फुल पावर एक्शन देखने को मिलता है। तभी नकुल एंटर होता है उसके घर में और बुरी तरह मारने लग जाता है हनी को। हनी जख्मी भी हो जाती है क्योंकि नकुल उसके पेट में एक चाकू घुसा देता है। अब हनी कैसे भी करके नकुल से निपटती है और उसे बेहोश करके अपनी बेटी को लेके वहां से भाग जाती है। जब वो अपनी कार में बैठ के जा रही होती है तभी वो नकुल की सारी कार्स को पंचर कर देती है ताकि नकुल उनका पीछा ना कर पाए। और फिर नकुल फोन लगाता है केडी को बेस 33 पे। नकुल पूछता है कि आप ठीक तो हो ना? तब केडी कहता है कि वो सरफिरा वापस आ चुका है और केडी बात कर रहा होता है बनी के बारे में। बनी ने बेस 33 को पूरा तबाह कर दिया था और केडी भी मरता मरता बचा था, इसलिए केडी नकुल को कहता है कि तू अपना ध्यान रखना और जल्दी से उनको ढूंढ के लेके आ। और फिर जब नकुल वहां से निकल जाता है तो बनी और चाको भी उसी जगह पे पहुंचते हैं और देखते हैं कि सारे जो लोग हैं वो मारे जा चुके हैं और इनको बहुत ही बेरहमी से मारा गया है। और मारने के स्टाइल से पता चल जाता है बनी को कि यहाँ हनी थी और हनी अगर यहाँ नहीं है तो वो जरूर सेफ है। इसके बाद जब वो रूम सर्च करते हैं तो बनी को नाडिया का एक बैग मिलता है जो वो अपने साथ रख लेता है। और ये कहानी शिफ्ट हो जाती है 1992 में, जहाँ पे दिखाया जाता है डॉक्टर रघु राव को और वो एक मीटिंग के लिए जा रहे होते हैं। बनी और उसकी टीम जो है वो नजर रखे हुए है डॉक्टर रघु राव पे। हनी भेस बदल के डॉक्टर रघु राव से मिलती है और उनसे इंफॉर्मेशन निकालने की कोशिश करती है और बड़ी ही चालाकी से वो उनके ड्रेस में एक ट्रैकर और स्पीकर फिक्स कर देती है, जिससे उसको और उसकी टीम को रघु राव जो भी बात करेगा किसी भी इंसान से वो सुनाई देगी। और फिर हनी फटाफट से वहां से निकल जाती है। फिर से ये कहानी शिफ्ट होती है सन 2000 में, जहां पे हनी बुरी तरह घायल है और वो ड्राइव कर रही है। उसकी बेटी नाडिया उससे बार बार क्वेश्चंस पूछती है, आपने ऐसी फाइट करना कहाँ से सीखा और इन गुंडों को आपने चुटकियों में मसल दिया। तब उसकी मॉम कहती है मैं पहले पुलिस में थी इसलिए मैंने उनको ऐसे मारा है। उसकी बेटी कहती है आपने बताया था आप एक्टिंग करती थी तो आप पुलिस में कब गई? तब हनी कुछ भी नहीं बोलती है और बेहोश होने लग जाती है और कार जो है वो इधर उधर जाने लग जाती है। तभी नाडिया अपनी मॉम को उठाती है। फिर उसकी मॉम कहती है कि मैं थोड़ी देर रेस्ट करना चाहती हूँ। हनी एक कोने में कार रोकती है और अपनी बेटी को कहती है कि तुम इस कार से बिल्कुल भी बाहर मत जाना और तुम मुझे प्रॉमिस करो। नाडिया हनी को प्रॉमिस कर देती है। इसके बाद हनी उस कार में सो जाती है। इधर दिखाया जाता है चाको और बनी को। बनी चाको के लिए कुछ मेडिसिन लाता है क्योंकि जब उन्होंने बेस 33 तबाह किया था तब चाको को हाथ पे एक गोली लग गई थी। इसके बाद बनी जो है वो नाडिया का बैग चेक करता है जिसमें एक गिटार होता है और वो उस गिटार को प्ले करने लग जाता है और फिर ये कहानी शिफ्ट हो जाती है नाडिया पे। नाडिया देखती है उसकी मॉम की तबीयत काफी ज्यादा खराब हो रही है और वो अपनी मॉम का प्रॉमिस तोड़ के मेडिसिन लाने चली जाती है। अब नाडिया के बैग में उसका एक एल्बम भी होता है। बनी ने अपनी बेटी को कभी नहीं देखा था। जब वो उसकी फोटो देखता है तो काफी ज्यादा खुश होता है और इसके बाद चाकू और बनी फिर से निकल जाते हैं ढूंढने हनी को। और उसी वक्त उसी मेडिकल से नाडिया जो है अपनी मॉम के लिए खूब सारे बैंडेज और मेडिसिन ले जाती है। जब वो सड़क पे जा रही होती है तो नाडिया के पीछे एक कार आती है और ये कार उसके मॉम की ही होती है। उसकी मॉम उसको बहुत ज़्यादा डांटती है क्योंकि उसने प्रॉमिस तोड़ा था अपनी मॉम का। और फिर से ये कहानी शिफ्ट होती है 1992 में, जहाँ पे डॉक्टर रघु राव जो हैं, जो यूए टेक कंपनी में घुस जाते हैं और मीटिंग करने जाते हैं जूनी शान से। जूनी ने डॉक्टर रघु राव के पीछे अपने एजेंट्स लगाए हैं ताकि वो सेफ रह सके और उनको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तब डॉक्टर रघु राव इस बात से खुश नहीं है क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि उनके पीछे कोई भी एजेंट्स लगे और वो आराम से काम करना चाहते हैं अपने मिशन पे। इस मिशन में डॉक्टर रघु राव के साथ उसका एक दोस्त भी है। उसका ये दोस्त कौन है उसी का पता लगाना है बनी और उसकी टीम को। इसके बाद डॉक्टर रघुराव जूनी से बोल देते हैं, देखो मुझे कोई भी एजेंट्स की जरूरत नहीं है। अब बनी और उसकी टीम प्लान बनाने लग जाती है कि कैसे हम डॉक्टर रघुराव से पता लगाएंगे कि वो किस मिशन पे काम कर रहे हैं। हनी बोलती है कि मैं फिर से जा सकती हूँ डॉक्टर रघुराव के पास, तुम बस अलाउ करो। और वापस से हनी भेस बदल के डॉक्टर रघुराव के पास जाती है। इधर इस बार हनी जो है डॉक्टर रघुराव को खाने के लिए पूछती है, क्योंकि डॉक्टर रघुराव जो है वो साउथ इंडिया से है और जिस कंट्री में डॉक्टर रघुराव और हनी है उस कंट्री में साउथ इंडियन फूड मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो डॉक्टर रघुराव इम्प्रेस होके कहते हैं कि देखो यहाँ इम्पॉसिबल है ये सारे फूड्स मिलना, तो मैं तुमसे शर्त लगा सकता हूँ, अगर तुमने मुझे साउथ इंडियन फूड खिला दिया तो तुम जो पूछोगी वो मैं बता दूंगा। और फिर इसी बात पे बनी लूडो को कहता है कि जल्दी से साउथ इंडियन फूड का अरेंज कर। अब लूडो गुस्सा हो जाता है बनी पे क्योंकि बेलग्रेड में उसको साउथ इंडियन फूड खोजना बहुत मुश्किल था, लेकिन लूडो कैसे भी जुगाड़ लगा के साउथ इंडियन फूड का इंतजाम कर देता है। अब हनी को वो ऑर्डर देता है कि तू उसको बोल दे बारह बजे तक एक रेस्टोरेंट में आ जाए, उस रेस्टोरेंट में उसे साउथ इंडियन फूड मिल जाएगा। इसके बाद डॉक्टर रघुराव जो है वो बारह बजे निकल जाते हैं रेस्टोरेंट के लिए, लेकिन उसके पीछे जूनी के एजेंट्स लगे होते हैं और लूडो और चाकू दिमाग लगा के सड़क पे लड़ने लग जाते हैं, जिससे ट्रैफिक जैम लगता है और ट्रैफिक जैम में डॉक्टर रघुराव की गाड़ी आगे निकल जाती है और जूनी के एजेंट्स जो हैं वो पीछे ही रह जाते हैं। और फिर इस प्लान के जरिए जूनी के एजेंट्स जो हैं वो डॉक्टर रघुराव का पीछा नहीं कर पाते हैं। डॉक्टर रघुराव रेस्टोरेंट में आते हैं। अब हनी बातों ही बातों में सारी चीजें पूछने लग जाती है और फिर लूडो ने साउथ इंडियन फूड का अरेंज करवा दिया था, जिसे खा के डॉक्टर रघुराव काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होते हैं और अब वो बताने लग जाते हैं अपने मिशन के बारे में, जिस मिशन में वो काम कर रहे हैं अपने दोस्त के साथ। इसमें वो एक ऐसा वेपन तैयार कर रहे हैं जो पूरे वर्ल्ड को सेव करके रखेगा सारे वॉर्स से और आने वाली आपदा से। अब ये बात सुनते सुनते हनी को चक्कर आने लग जाते हैं और वो उसी टाइम बेहोश हो जाती है। अब फिर से ये कहानी शिफ्ट हो जाती है नैनीताल में, यानी सन 2000 में, और हनी एक घर किराए पे लेती है जहाँ पे छुप के वो अपनी बेटी के साथ रहती है। वो अपनी बेटी को प्रॉमिस तोड़ने के लिए एक पनिशमेंट भी देती है, जिससे उसकी बेटी काफी ज्यादा गुस्सा होती है और कहती है कि अगर आप मर जाती तो क्या होता, इसलिए मैंने ये प्रॉमिस तोड़ दिया। फिर हनी उसको अपने पास बुलाती है और कहती है कि अभी सो जाओ क्योंकि अभी हमें बहुत दूर जाना है। इसके बाद वापस से कहानी शिफ्ट होती है 1992 में, जहाँ पे दिखाया जाता है गुरु और केडी को। अब गुरु जो है वो आता है बनी के पास और कहता है कि देखो मैं एक और मेंबर को तुम्हारी टीम में शामिल करने के लिए लाया हूँ, इसका नाम है केडी और ये तुम्हारी तरह ही काम करता है और तुम्हारी तरह ही शार्प माइंडेड है, इसलिए इसको टीम में रखो और अपने काम में लो। तभी केडी पीछे से बोल देता है कि तुम्हारी टीम में एक लड़की भी है ना, वो अभी तक आई नहीं। और इसी बात से बनी कहता है कि देखो मैंने उसको डॉक्टर रघुराव को इन्वेस्टिगेट करने को भेजा है, वो जल्दी ही आती होगी। तभी केडी कहता है कि वो 12 बजे वहां गई थी ना और अभी शाम हो रही है, अभी तक तो उसे आ जाना चाहिए था। जिस बात से बनी कहता है इस टीम का लीडर मैं हूँ और मेरे कहने से ये टीम वर्क करती है, तुम्हें इस टीम में रहना है तो मेरे ऑर्डर्स फॉलो करने पड़ेंगे, चुपचाप बैठ जाओ और मेरे फैसलों पे शक मत करो। इधर उसकी टीम परेशान होती है कि अभी तक हनी का कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया है, कहीं वो किसी खतरे में तो नहीं है। कहानी फिर से शिफ्ट होती है 2000 में, जहां पे अब बनी कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है लूडो को, लेकिन लूडो जो है वो फोन नहीं पिक करता है। इसके बाद वापस से लूडो का फोन आता है जो पूरे 8 साल बाद बात कर रहा है कॉल पे, क्योंकि ये कॉल पे बात नहीं कर सकते, ये इनके प्रोटोकॉल के खिलाफ है। बनी लूडो को कहता है देख मेरे लिए तुम्हें एक काम करना पड़ेगा, लेकिन ये काम बहुत ज्यादा रिस्की है, अगर तुमने ये काम कर दिया तो तुम इंडिया में नहीं रह सकते हो और कभी भी तुम अपने देश नहीं आओगे, और तुम बाबा की कंपनी में अभी भी काम करते हो ना, वो कंपनी भी तुम्हें छोड़नी पड़ेगी। लूडो कहता है काम क्या करना है, और बनी ये ऑर्डर देता है लूडो को कि मुझे बाबा की सारी फाइल्स चाहिए और मुझे देखना है कि वो किस तरह काम करते हैं। और ये बात सुन के लूडो के होश उड़ जाते हैं। इधर हनी को दिखाया जाता है जो सीधा कॉल लगाती है गुरु के पास। गुरु उसका फोन आते ही समझ जाते हैं कि ये हनी का फोन है और वो उसको कहते हैं कि मुझे पता था तू अभी तक मरी नहीं है, सबने विश्वास कर लिया था कि तू मर गई है, लेकिन अब ये गेम ऑन हो चुका है, मेरे को पता है वो कीमती चीज तेरे पास ही है, तो तू फटाफट से उस कीमती चीज को मेरे पास लेके आ जा, वरना मेरे पास तेरे लिए एक ऐसा सरप्राइज है जिसे देख के तेरे होश उड़ जाएंगे, और अगर तूने वो कीमती चीज मुझे नहीं लौटाई तो तू और तेरी बेटी जान से हाथ धो बैठेंगे। और फिर गुरु जो है ये धमकी देके कॉल कट कर देता है और इसके बाद ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। तो हनी के पास क्या ऐसी कीमती चीज़ है जिस कारण गुरु और उसके बंदे उसके पीछे पड़े हैं, ये तो पता चलेगा रिमेनिंग एपिसोड्स में।